तो भैया आखिरकार जिसका बहुत समय से इंतज़ार था वो घड़ी आ गई है। adipurush के ट्रेलर की रिलीज डेट निकलकर सामने आ गई है और इससे adipurush के जो फैंस हैं, जो कि अब इस मूवी के पोस्टर्स को देख देख कर देख देख कर काफ़ी खुश हो चुके हैं, उन सभी में खुशी की लहर है कि चलिए देर आए दुरुस्त आए। दरअसल एक लंबे समय से इसके ट्रेलर की डिमांड करी जा रही थी कि भैया फाइनली ट्रेलर कब निकालोगे, 16 जून को इस मूवी को रिलीज़ होना है। इसी बीच में जवान की जो रिलीज़ डेट है वो पोस्टपोन होने की भी कल खबरें आई कि अब ये मूवी मतलब 29 जून को रिलीज़ होने वाली है। तो ऐसे में adipurush के पास अब एक लंबा रन भी होगा और यहाँ पर जो भी कुछ बातें इसको लेकर सामने आई उन सभी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं और समझेंगे कि भैया इसके ट्रेलर में क्या कुछ चीज़ें एक्सपेक्टेड है, साथ ही साथ कब होने वाला इसका ट्रेलर रिलीज़ ये भी आपको बताऊंगा। लेकिन हम शुरुआत में ज़रा बात कर लेते हैं इस मूवी के पोस्टर्स के बारे में जो कि इस समय लोगों के दिलों पर छाए हुए हैं। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। फिल्म बाहुबली से पूरी देश और पूरी दुनिया में शोहरत हासिल करने वाले सुपरस्टार प्रभास जल्द ही भगवान राम के रूप में दर्शकों के सामने बड़े पर्दे पर मौजूद होंगे। adipurush फिल्म 16 जून को रिलीज होगी, मगर अभी से ही इसकी चर्चा तेज हो चुकी है। भले ही फिल्म के टीजर को लेकर शुरुआत में लोगों ने नाराजगी जाहिर करी थी, लेकिन अब जैसे जैसे इसके कलाकारों के लुक सामने आ रहे हैं, फिल्म को लेकर आम लोगों की जो एक्साइटमेंट है वो बढ़ती जा रही है। फिल्म में प्रभास राघव यानी कि राम के किरदार में है। उनके अलावा कृति सेनन जानकी मतलब कि माता सीता के किरदार में है। सनी सिंह लक्ष्मण और देवदत्त नागे पवनपुत्र हनुमान के रोल में दिखाई देने वाले हैं। इन सभी का लुक सामने आ चुका है। हालांकि टीजर के बाद से लंकेश यानी रावण का लुक रिवील नहीं किया गया है। लंकेश का रोल सैफ अली खान कर रहे हैं और इसी के ऊपर सबसे ज़्यादा विवाद भी काटा गया था। दरअसल इस मूवी को लेकर अगर आपको याद हो तो पिछले साल 2 अक्टूबर को बड़े धूमधाम से ओम राउत ने adipurush का टीजर अयोध्या में जारी किया था। हालांकि टीजर लोगों को उतना पसंद नहीं आया और मेकर्स को फिल्म पर ज़्यादा काम करना पड़ा। इसी के कारण बताया जाता है कि इस मूवी का बजट भी करीब 100 करोड़ रुपए बढ़ गया। दोबारा मेहनत करने के बाद अब एक बार फिर सभी किरदारों के पोस्ट रिलीज किए जा रहे हैं। सबसे पहले हनुमान जयंती के मौके पर adipurush के मेकर्स ने हनुमान जी का पोस्टर जारी किया। 6 अप्रैल को जारी किए गए इस पोस्टर को लोगों ने काफ़ी पसंद किया। कई लोग कहने लगे कि ये फिल्म इस साल की सबसे बड़ी हिट साबित होगी। एक पहाड़ पर ध्यान की मुद्रा में बैठे हनुमान और पीछे राम की झलक लोगों को भा गई। वहीं दूसरे पोस्टर के साथ कहा गया, जा पर कृपा राम की होई ता पर कृपा करें सब कोई। इस लाइन के साथ ओम राउत ने अपने इंस्टाग्राम पर प्रभास का पोस्टर, लिरिकल पोस्टर रिलीज किया। राघव के किरदार में तीर धनुष लिए प्रभास का जब पोस्टर सामने आया तो लोग इस पर फिदा हो गए। सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने कहा कि यही फर्स्ट लुक पोस्टर होना चाहिए। वहीं भगवान राम के पोस्टर के बाद में सीता नवमी के मौके पर कृति सेनन का लुक शेयर किया गया। कृति जानकी के लुक में दमदार लग रही थी। साड़ी और शॉल ओढ़े और आंखों में आंसू लिए जानकी दिखाई दे रही थी। मांग में सिंदूर, माथे पर बिंदिया और कानों में मोती की तरह लटका इयररिंग्स।
जानकी का लुक मेकर्स ने बेहद सादा और गंभीर बनाकर पेश किया। आपको बता दें कि जब इस साल का पहला टीजर इस मूवी के सामने आया था तो रावण के रोल में नजर आ रहे सैफ अली खान के लुक को लेकर काफ़ी बवाल हुआ था। गौर करने वाली बात यह है कि मेकर्स ने सभी लीड कलाकारों के पोस्टर जारी किए हैं, पर अभी तक सैफ का पोस्टर सामने नहीं आया है। वहीं अब फिल्म की रिलीज डेट भी सामने आ गई है, ट्रेलर लॉन्च की तारीख भी सामने आ गई है और ओम राउत के निर्देशन में बन रही इस फिल्म में प्रभास के अलावा कौन-कौन के क्या-क्या चीज़ें होने वाली वो सब बातें भी दोबारा बताई गई। दरअसल मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 9 मई को adipurush का ट्रेलर रिलीज किया जाएगा। ट्रेलर रिलीज के लिए मुंबई में एक स्पेशल इवेंट रखा जाएगा। बेहद खास तरीके से ट्रेलर लॉन्च की तैयारी चल रही है। ट्रेलर करीब तीन मिनट का होगा। हालांकि अभी इसे लेकर फिल्म मेकर्स की ओर से कोई आधिकारिक घोषणा नहीं करी गई है, लेकिन तरण आदर्श ने अपने ट्विटर के ऊपर इसका ट्वीट करते हुए जानकारी दी है। वहीं फिल्म की रिलीज डेट भी फाइनल हो चुकी है। सोलह जून को फिल्म बॉक्स ऑफिस पर रिलीज की जाएगी। पहले खबर थी कि फिल्म को पोस्टपोन किया जा सकता है। adipurush की रिलीज से पहले तेरह जून को इसे न्यूयॉर्क में होने वाले ट्रिबेका फेस्टिवल में भी दिखाया जाएगा। आपको बता दें कि प्रभास की फिल्म adipurush को पिछले साल, पिछले दो साल से एक इसका बज़ बना हुआ है। पिछले साल फिल्म का टीजर रिलीज किया गया था, जिसे लेकर काफ़ी बवाल हुआ था। टीजर में रावण बने सैफ के लुक की तुलना खिलजी से करी गई थी। वहीं हनुमान के लुक को लेकर भी काफ़ी विवाद हुआ था, लेकिन हाल ही में जारी किए गए adipurush के पोस्टर्स पर कोई विवाद देखने के लिए मिला नहीं। साउथ सुपरस्टार प्रभास के फैंस फिल्म को लेकर काफ़ी क्रेजी हैं। फिल्म में प्रभास भगवान श्री राम की भूमिका निभाते नजर आएंगे, तो वहीं कृति सेनन माता सीता के किरदार में नजर आने वाली हैं। तो जाहिर सी बात है लोग इस मूवी का काफ़ी इंतजार कर रहे हैं और ऐसे में ट्रेलर के रिलीज डेट का निकल के सामने आना किसी सरप्राइज से कम नहीं है। क्या कहना है आपका इस मूवी के अभी तक के जारी हुए पोस्टर्स के बारे में और ट्रेलर से आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।